रादी रादी फ्रेंजs जय मातादी कैसे हैं? आप सभी आशा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे आपके अपने योंटूब चैनल नीला मिश्रा ब्लॉग में स्वागते फ्रेंजs तो यहां पर यह जो ब्लॉग के बीच-बीच का थोड़ा-थोड़ा क्लिफर में लगाया हुआ है तो आप लोग वीडियो पे बने रहेएगा फैंस वीडियो को बोलवाज़ेगा और जहां से हमने अपने ब्लॉग का एंड किया था बस वहीं से दूसरी ब्लॉग का इस्टा बगल में भी दो-तीन तालाब है और हमारा जो सड़क पे घर है वहां भी दो-तीन तालाब है तो आज आप लोगों को दिखाएंगे और यहां हम अपने ब्लॉग का शुरुआत की हुए हैं साम के टाइम से तो यहां तुलसी का हम पुताई कर रहे हैं तो क्यूंकि साम के इ अच्छे से फोकस केमरा में जो भी क्लिफ है वहाता नहीं है तो हम अपना तुलसी का पुताई का काम शुरू कर दिए हैं और यहां आप लोग वीडियो पे बने रहेगा फ्रेंस वीडियो को फूल वाज जरू किजिएगा और वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक देकर फ्रेंस और फेमली में सेयर भी किजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सस्क्राइब कर लिजिएगा ऐसे विलेज ब्लोग देखने के लिए और घंटी को दबा कर बेल आइकन भी प्रेस कर लिजिएगा ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकिसन सबसे पह ही पर हमारे पास चूना नहीं था वायट सिमेंट जो होता है वह ही है तो वायट सिमेंट से हम इसका थोड़ा थोड़ा वायट कलर का भी लुक दे रहे हैं और इसके बास से इसका पूठाई करेंगे तो फहले जो हम च्छोटा सा आलमारी टाइप में दोनों साइड अमने वाइट कलर का थोड़ा सा अलमारी में जो लगाय हुआ है फ्रेंस ओ थोड़ा इसमें गेरू भी गिर गया है तो उसको हम बाद में ठीक कर लेंगे पहले पूरा पुताई हो जाएगा क्योंकि अभी जो ये हम रंगाई कर रहे हैं घंदे का तुलसी का जो गमला है इसको तैयार करने के बाद इसमें अलमारी बनाए हैं उस साइड नहीं जिस साइड थोड़ा सेंपल सा है तो दोनों साइड से जैसे स्वास्तिक और ओम का भी हमें जैसे सेव बनाना है तो फिर अभी हम पहले पुताई करेंगे इस पुताई के सुकने के बाद फिर से हम डबल इस पे एक बार और पुताई करेंगे क्योंकि मिट्टी का गमला है आज हमारा मिट्टी का गमला जो अप गटायी तो जोना लेयर अध्या छी जानू से जर्णेदन किसा कटाः इस नहत्यिक बूसदा रहान पिनां पूहरों डूसम खैब आध़ करें आधेर हमता है किवे नले किसे वुटायी चसे अध्य दाई किसेließen तो इस side का sample है friends तो इस side भी और उस side भी एक-एक side हमने जैसे थोड़ा छोटा-छोटा सालमारी का look दिया है और जैसे इसके सीधे side दोनों side हम sample में छोड़े हुए हैं स्वास्तिक और रोम का जैसे safe बनाने के लिए क्योंकि तुलसी में होता है और बहुत ही अच्छा लगता ह वह भी तो उसको भी हम बनाएंगे लेकिन अभी हमको एक बार और यहां ऐसे ही पुताई कर देना है इसके बाद से फिर हम वाइट कलर और इसमें जो भी है जिस भी कलर से हम बनाएंगे आप लोगों से वह भी शेयर करेंगे तो आज हमारा गमला तैयार हो जाएगा रंग के और आज बहुत जादे थकान भी हो गया फ्रेंस क्योंकि बहुत काम आज करना पड़ गया और आप लोग भी बने रहेएगा देखेगा जो मेंगेट के सामने का जो जगह है फ्रेंस काफी जैसे हम उस पे मट्टी का भराय रही करके अच्छे से क्लीन करके वहां का भी बैटकर और नहाते हैं तो फिर वहां का जो मिट्टी है सारा मिट्टी निकलकर तालाम में चला जाता है और जो बसता है कंकर तो देखने में बहुत ही खराब लगता है तो इसलिए मैं वहां थोड़ा सा कुछ करने वाली हूं और बहुत ज्यादा मिहनत भी लगा आप तो इसको मैं बोल रही हूं मार्केट जाने के लिए तो क्योंकि सब जिब जिलाना है साम का टाइम है तो हमें का चले जाओ और इसके बाद से फिर यहां अंदर हम थोड़ा सा जो बचा हुआ एक गेरो उसको अंदर थोड़ा थोड़ा दे देते हैं नीचे के साइड उपर नहीं क्योंकि ऊपर का जो भी चुटा है उसको हम वाइट कलर में से ही हम ठोड़ा सा ठीक कर देंगे कि इस पड़ी इस वहाँ की बाद में करेंगे लेकिन अपर और तो ऑप काम काम की तो trends पर ना है और उसको हम करेंगे बाद में ताकि जो काम है दुबारा करें तो फिर कंप्लेट भी हो जै तो इसको अब हमारा गमला तो तैयार हो गया है तो थोड़ा सा बच गया था गेरू तो हमने का भेस्ट नहीं जाने देंगे बस साइड साइड से भी हम थोड़ा सा यहां पोटाई कर देते हैं ताकि देखने में अच्छा लगे और सच में ना ही कोई एक रुपे का खर्च हमने नहीं किया इस गमले में फ्रेंस बस अपना मेहनत ही लगाया है और खुद के मेहनत से और घर पे ही था हमारा गेरू जो होता है लालमिटी रहता ही है और जो हमारे पास चूना नहीं था तो हम वाइट सेमेंट था तो उसका यूज ले लिए और बहुत ही अच्छे से हमारा गमला तयार हो गया और उसकी बास से फ्रेंस ए मॉर्णिंग का क्लिफ है तो आप सभी को गुड मॉर्णिंग फ्रेंस मॉर्णिंग में जितना भी काम हमने कल के ब्लॉग में आप लोगों को दिखाया था तो जैसे की जाडू लगाना बच्छे का गोबर उगरा का स्ताफ सफाई बच्छे को हटाना चारे के लिए और जो भी छोटे-छोटे सारे काम थे उसको करते हुए और उस सारे क्लिफ हम हमने आप लोगों से सेयर किया था मिठी के रसोई घर को पोतनी मिठी से लिपाई पुताई करना तो सारे काम को करने के बाद मैं इस काम को कर रही हूं क्योंकि कल का व्लोग जो था तो सब कुछ हमने आप लोगों से सेयर किया हुआ था और एचीज अगर सेयर करते तो लगा कम से कम यहां हम 15 जैसे जो होता है ना तगड़ उससे 15 तगड़ हम लाए थे मिट्टी और मिट्टी बाहर ही है आप लोगों को सेयर भी क्या था सड़क बनने माला है तो थोड़ा साफ सफाई का काम हुआ है तो वहीं से मिट्टी लेकर आये अपने जो बाहर का जगह है वहां से ही और सुकी वाली मिट्टी तो इसको हमने कहाँ पहले क्लेन कर देते हैं थोड़ा सा ठेक हो जाए क्योंकि एकदम जैसे उखड़ने के बाद यहां कंकर ही दिख रहा था उबढ़ खाबर सा हो गया था देखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था और ओव जब दूसरा टाइम जैसे तीन बजे के बाद से चाया हो जाता है तब नहाते हैं तो यहां देख सकते हैं फ्रेंस हमने इट अच्छे से लगा लिया है साब सफाई के बाद और इस इट पे हम अच्छे से बालू और सिमेंट का घोल करेंगे पहले जैसे जो घुरेया बोलत जैसे हमें समझ में आया वैसे ही हमने कर दिया हमने काख कॉर्स पर बैट कर नहीं नहाम सकते हैं पर में आप लोगों को बताया है कि आधने में बहुत प्राब्लम होता है तो वास इसलिए बैठते हैं और आराम दाण का जो पानी होता है उससे नहाते हैं तो बहुत जो मिट्टी हम भराई करके यहां लिपाई पुटाई कर देते थे तो सारा कुछ बैकर ताला में जाता था और खंडर जैसे उबर खबर यहां गेट के सामने दिखने लगता था मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था त से इससे मिलाने के बाद फिर और इसमें पानी लेंगे कि बालू सिमेंट पानी भी बहुत जोगता है तो हाथों से हमने का पठापठ से कर लेते हैं धूप भी हो गया है और धूप भी लग रहा था क्योंकि ए मॉर्णिंग का जो टाइम है फ्रेंस इस टाइम पे नौ बज भी किए और सब भी इसी के लिए घी हथे क्लिप हम सुरूप किये का थोड़ा बता पर उसे से इर करते हैं और इसके बाद से देख सकते हैं आच्छे से हमारा बालू और सिमेंट रएा इसके भी रखे ईसको को बैठा देते हैं हाफों से ही किसी चीज का जरूरत नहीं है और तुरंट से हाथ भी धोलेंगे हाथ हो जाएगा साफ और काम हमारा यहां का बन जाएगा इसके बाद हम क्या करने वाले हैं आप लोग वीडियो को देखते रहेगा प्रेंस क्योंकि अभी यह सुखेगा दिन भर सुखेगा साम को इसका फ अभी हमें कुछ ट्रेस से किनारी साइड साइड का जो होता है जैसे कि पानी बस इसी के अंदर रहे तो इसको भी हम बना दियें क्योंकि हमने का वसी काम भी लगे हांत कर लेते हैं इसके बाद नहाने चलते हैं तो बस अभी इसमें हमने पानी और दे दिया है थोड़ा सा उब करके घ्रमी का छीटा और धोर सुख भी है उसके बास साम हो गया था फ्रेंस काफी साम हो गया तो मिटि सारिव फ्रेंस जो बालू होता है और सिमेंट अच्छे से leva भू बना लिया है और इसमें पाशा जैसे चिकना करने का ज़रूरत है जो प्लसका काम होता है कर दिया थोड़ा सा मेनत लगा अपने हाथों से ही हमने तयार कर दिया एक छोटा सा जो मोरी होता है नहाने वाने का काम अब ये बन गया हमारा अब मौरिंग का क्लीफ है अब आप लोगों को अच्छे से दिखाएंगे मौरिंग के बजराए 16 और जैसे जैसे नीद लगा वय कड़ी मेनस से नहाने का जो मोरी होता है कपड़े धुलाई करें या कुर्सी रखके यहां पर अराम से नहा सकते हैं सनी के पापा पानी विलकुल भी इधर उधर नहीं जाएगा बहुत ही अच्छे से गेट के सामने हमने यह जगब बना दिया क्योंकि मुझे बहुत गंदा लगता था और यह सीमेंट से थोड़ा थोड़ा जैसे खड़ाहन साघ्र। के बाद से साम को थोड़ा सा काम किया और हमारा अच्छे से मोरी बन गया उसके बाद से सुवे हम वही चीज आप लोगों को दिखाएं तो इसके बाद आप लोगों को आए हैं दिखाने के लिए कि हम कहां से पोतनी मिटी उठाते हैं चलिए आप लोगों को भी दिखाते हैं उसमें पानी अभी, जैसे थोड़ा-thोड़ा है तो अगर गीली मिटी की ज़रूरत हो, तो यहां से भी जैसे पोतनी मिटी मिल जाएगी गीली-गीली। तो ये भी पोतनी मिटी है और एकदम चिकनी सी है और कंकड उंकड एका कंकड जब नीचे अगर हम नीचे से मिटी निकालेंगे तो पूरा थोड़ा बहुत कंकड भी आ जाएगा लेकिन उपर उपर से अगर मिटी को निकालेंगे तो उपर का मिटी एकदम चिकना सा रहता है अबी हम निकल रहे हैं तो फिर मुझे याद आ गया कि पोदीना यहां पर हमारे यहां जो गाओं का घर है काफी सारा है तो दो चार पेड़े ले लेते हैं और वहां सड़क वाले घर पे हम लगा देंगे तो काफी जैसे गर्मिका मौसम है और पोदीना का जरूरत भी रहता ह तो जब भी जरूरत होता है, यहां से मंगवाना पढ़ता है, देख सकते हैं, काफी भराबरा सा पुदिना है, तो हमने का दो-चार पेड लेकर लगा देंगे, तो फैल जाएगा, वहां भी हो जाएगा, क्योंकि याद आ गया, तब ही ले लिए, ने तो फिर क्या है, जब ज पौडर बना कर रख भी लेते हैं, लेकिन अब थोड़ा सामने का वहां भी लगा देंगे, तो सही रहेगा, और स्रिष्टी लेकर दिखा रही है हातों में, और हम आब यहां से चलेंगे, क्योंकि घर पे आये थे, तो हमने सेयर नहीं किया था, यहां धनिया है, तो फिर हम आप से मिट्टी निकालते हो गया, तो फिर नहीं हम इस्टेंड में सेट कर सकते हैं, और नहीं खुद से, क्योंकि घाओं है, आप लोग समझ सकते हैं, घाओं में कई लोग कई तरीकों का बात निकालते हैं, तो फिर इसलिए सब कुछ सोच कर हमें काम करना पड़ता है, ज यहां से पहले हम घर नहीं जाएंगे, सीधे बगल में ही तालाब है, जो कि इस टाइम पर गाओं का घर का जो तालाब है, वो सूख चुका है, तो हम सीधे चलेंगे तालाब में, और यहां से आप लोगों को दिखाएंगे, कि जो सूखी सूखी सी पोतनी मिट्टी मिलती ह वो यहीं पर मिलती है इसी तालाब में मिलती है और हर तरीके की मिट्टी मिल जाती है फ्रेंस लेकिन क्या करें ब्लॉग हम पूरा जैसे हम चाय रहे थे वैसे सूप नहीं हो पाया लेकिन फिर भी हमने जो वादा किया आप लोगों से कल के ब्लॉग में कि कल आप लोगों को जरूर दिखाएंगे तालाब तो और वहां ले चलेंगे उस मिट्टी को दिखाएंगे कि कहां से मिट्टी हम मंगवाते हैं और जब हमें इकठा रखना होता है तो इसी तालाब से गाओं के घर के ही तालाब से मिट्टी ओ इकठा जैसे बोरी में करकर हम मंगवाके रख लेत हैं तो देख सकते हैं घाओं के घर का है तालाब है बड़ा सा बहुत ही बड़ा तालाब है फ्रेंस लेकिन स्रिष्टी ही क्लिप ले रही थी और बच्चे का क्या है बच्चों लोग जैसे समझ में आता है वैसे ही करते हैं और फिर यहां पर आचुके हो जगह यहीं पर दें क्योंकि पानी चला गया था तो थोड़ा अच्छा से ओ कलर नहीं दिखाई पा रहा है जो कलर में है तो उसी वजह से और कल हमने बनवाने के लिए भी भेजा था लेकिन थोड़ा अभी उस तरीके का नहीं आ पा रहा है जैसे पहले हमारा जो भी है सारा कुछ पुरसिल ही जरूरत होता है, और यहीं से मिट्टी भर कर नहीं दीकर यह एक हाथ उम लेकर महत आज का व्लोग्र आप कमेंट में जरूर बताईएगा तक यह हमारा होसला बढ़ता है और आप लोगों को हमने वादा भी किया था फ्रेंस की हम कल के वीडियो में जरूर दिखाएंगे कि हम जो पोतनी मिटी होती है चिकनी चिकनी सी एकदम मुलतानी मिटी जैसी वो मिटी हम कहां से लाते हैं तो गाओं के घर के जेश्ट बगल में ही जो मिटी में खिलकर कलर आता है जब हम खुद से मिटी को भीगाते हैं तो और गीली मिटी भी हमने शेयर किया कि हमें अपोतनी मिटी का जरूरत हो पर गीली गीली से हमें चाहिए भीगाना न पड़े तो ओ मिटी भी हमने आप लोगों को शेयर किया दो जगर का तालाब दिख तो चलिए फ्रेंज वीडियो हो रहा है काफी लेंती और इस वीडियो का कर लेते हैं यहीं पे एंड और मिलते हैं फिर किसी अच्छे से प्यार इसे ब्लॉक के साथ कल तब तक के लिए बवर वीडियो देखने के लिए थांक यू